हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Drishya's Online Gurukul में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम जो ईवीएस का केवीएस का न्यू पैटर्न पर आधारित जो सिलेबस है उसको कवर करा रहे हैं, साथ साथ उनके टेस्ट भी ले रहे हैं। उसको हमने यूनिट्स में डिवाइड कर दिया है और इस बार ईवीएस 20 मार्क्स का कवर होगा और ये हमारा सफलता बैच है जिसका उद्देश्य है अब की बार केवीएस पार करना। ठीक है, तो हमने ईवीएस को सिक्स यूनिट में बांट दिया है, जिसकी दो यूनिट पहले ही करा दी जा चुकी हैं। थर्ड यूनिट के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं वो आपको रिवाइज करा दिए जा चुके हैं। और ये आज है आपका रिवीजन टेस्ट है, फास्ट रिवीजन टेस्ट है, जो अभी आपको कराया था, जो यूनिट थ्री आवास शेल्टर है, इन सबको हमने यूनिट्स में डिवाइड किया हुआ है। सारी सभी जो चैप्टर्स हैं या जो भी टॉपिक्स आ रहे हैं वो हमारे, अगर आप KVS PRT की ईवीएस की जो प्लेलिस्ट है उसमें जाके देखेंगे वन बाय वन तो आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपका टेस्ट है। तो इसमें आपको एक बात बता दें कि इसमें जो क्वेश्चंस हैं वो मनुष्य के आवाज़ से रिलेटेड है, बट क्वेश्चंस बर्ड्स और जो हमारे एनिमल हैं उनसे रिलेटेड भी आएंगे। तो उनका जो रिवीजन है और उनका जो टेस्ट है वो जब पूरा ख़त्म हो जाएगा उसके बाद होगा जो हमारा एक बड़ा रिवीजन टेस्ट और नोट्स रिवीजन आएगा उसमें। तो इसीलिए ये मत कहिएगा कि अभी बर्ड्स और एनिमल का नहीं है इसमें क्वेश्चन, ठीक है। और वो भी एग्जाम में आएंगे तो वो हम आपको बाद में कराएंगे। वन बाय वन हम पहले आपको जो हमें लगता है महत्वपूर्ण वो कराते जा रहे हैं, वो भी महत्वपूर्ण है बट वो बाद में कराया जाएगा, इसलिए आपको पहले ही बता देते हैं। चैनल के कंटेंट अगर आपको हेल्पफुल लग रहे हों या फिर हमारे वीडियोज आपको अच्छे लगते हों तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। चलिए ये जो टेस्ट है इसको करते हैं। अगर इससे पहले आपने आवास या शेल्टर का जो हमने आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट्स पढ़ाए थे, जो महत्वपूर्ण तथ्य पढ़ाए हैं, अगर आपने नहीं पढ़े हैं तो जाके पढ़ लीजिए। चलिए इस टेस्ट को करना स्टार्ट करते हैं। और टेस्ट करते समय आपको ये बता दें कि आप जो है आंसर्स अपने मन में देते रहिएगा, ठीक है। मिट्टी का घर बनाया जाता है, कहाँ बनाया जाता है? गांव, गर्म क्षेत्र, ए और बी दोनों, ना तो ए और बी। बताइए कहाँ बनाया जाता है मिट्टी का घर? और ये हमने आपको पहले जो तथ्य पढ़ाए हैं, इससे पहले जो वीडियो आया है उसमें आपको बता दिया है। तो मिट्टी का घर जो बनाया जाता है वो गांव और गर्म क्षेत्र दोनों में ही बनाया जाता है, और क्यों बनाया जाता है वो उस वीडियो में बताया गया है। तो इसका आंसर होगा C, both A and B, ठीक है। अपने आंसर्स अपने मन में जरूर करिए क्योंकि ये फास्ट रिवीजन टेस्ट है, आपको आना चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। इग्लू में जानवर की खाल और फर का इस्तेमाल फर्श पर क्यों किया जाता है, बताइए। कालीन के रूप में, सुंदरता बढ़ाने के लिए, इग्लू को गर्म करने के लिए या ये सभी बताइए क्यों किया जाता है? जल्दी से एकदम बिल्कुल सही, ये सभी। देखिए, इग्लू में जो जानवर की खाल का और फर का जो इस्तेमाल फर्श पे किया जाता है वो कालीन के रूप में भी किया जाता है, सुंदरता बढ़ाने के रूप में भी, इग्लू को गर्म करने के लिए और सभी में किया जाता है। ठीक है, सही, आप एकदम तैयारी कर रहे हैं और इस बार आप क्या करेंगे, केवीएस पार करके ही आएंगे। ठीक है, अभी आपको सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक, आप बने रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। पर्वतारोहियों ने टेंट बनाने के लिए दो परत वाले प्लास्टिक का इस्तेमाल क्यों कर, करते हैं? इस क्वेश्चन का मतलब है पर्वतारोहियों द्वारा टेंट बनाने के लिए दो परत वाले प्लास्टिक का इस्तेमाल क्यों किया? इसे छिपाने के लिए, मतलब जैसे कोई एनिमल वगैरह आ रहा है या कोई हमें ना देख पाए, कोई अगर है वहाँ पे चीज़, उसके लिए इस ऑप्शन का इस्तेमाल किया गया है, दूसरे से छिपाने के लिए का। आप बताइए क्या होना चाहिए आपके आंसर के अकॉर्डिंग? हाँ बिल्कुल सही, सर्दी से बचाव के लिए किया जाता है, ना तो दूसरे से छिपाने के लिए या छिपने के लिए या फिर लैंडस्लाइड को रोकने के लिए नहीं किया जा सकता है। इससे लैंडस्लाइड रोकने का कोई मतलब ही नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। लद्दाख के भूतल का प्रयोग किया जाता है, बताइए लद्दाख के भूतल का प्रयोग किया जाता है। Ground floor of Ladakh is used for, बताइए। आवश्यक चीजें रखने के लिए, जानवरों को रखने के लिए, ए और बी या ना तो ए और बी, बताइए कौन सा है? बिल्कुल सही, सी है इसका आंसर। लद्दाख में जो भूतल है, जो फ्लोर है, उसको क्यों प्रयोग किया जाएगा? आवश्यक चीजें रखने के लिए और जानवरों को रखने के लिए, जो ग्राउंड फ्लोर होता है उसको, ठीक है, जो ग्राउंड फ्लोर होता है लद्दाख में उसको आवश्यक चीजें और जानवरों को रखने के लिए किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन? देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए कथन दिए गए, फिर इसमें बताना है कौन सा सही है, कौन से सही है या नहीं है। अस्थायी आश्रय सीमेंट और ईंटों द्वारा बनाए जाते हैं। अस्थायी मकान भविष्य को देखते हुए बनाए गए हैं। अस्थायी घर टेंट हाउस, कारवान, आश्रय गृह आदि हैं। तो अब आप बताइए इनमें से कौन से कथन ठीक हैं। फर्स्ट और सेकंड देख लेते हैं कौन कौन सा है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, हाँ देखिए फर्स्ट और सेकंड कौन सा है? अस्थायी आश्रय सीमेंट और ईंटों द्वारा बनाए जाते हैं। अस्थायी मकान भविष्य को देखते हुए बनाए गए हैं। ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड अभी दो पढ़े, अस्थायी घर, टेंट हाउस और कारवां इत्यादि है। ठीक है, ओनली थर्ड अस्थायी घर, टेंट हाउस, कारवां, आश्रय गृह आदि हैं। ये सेकंड एंड थर्ड, थर्ड तो यही है, अस्थायी घर, टेंट हाउस, कारवां, आश्रय गृह हैं, या फिर अस्थायी मकान भविष्य को देखते हुए बनाए गए हैं। ये है सी ऑप्शन।
डी है, सॉरी डी ऑप्शन। अब आप बताइए इनमें से कौन सा ठीक है, बताइए। बिल्कुल सही आप जा रहे हैं, ओनली सी है इसका आंसर। जो सी में कौन कौन से ऑप्शन दिए गए हैं, सॉरी सी में कौन सा नंबर दिया गया है, मतलब कौन सी बात कही गई है। थर्ड के लिए बोला गया है ओनली सी। अस्थाई घर जो है टेंट हाउस, कारवां, आश्रय गृह आदि हैं। अस्थाई जो मकान है वो भविष्य को देखकर नहीं बनाए जाते क्योंकि वो तो अस्थाई होते हैं, और अस्थाई आश्रय सीमेंट और ईंटों द्वारा भी नहीं बनाए जाते। ये आपको हमने रिवीजन में करा चुके हैं, तो आपको समझ आ रहा होगा। ओनली थर्ड इसका ठीक है। अस्थाई घर क्या होते हैं, टेंट हाउस, कारवां, आश्रय आदि होते हैं। तो अब की बार आप केवीएस पार ही करके आएंगे, ठीक है। ऑल the best आप सभी के एग्जाम के लिए, पर तैयारी बिल्कुल ध्यान से करते रहिए, कुछ भी कमी मत छोड़िए, ठीक है। अब देखते हैं निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हैं फिर से। ये एक क्वेश्चन है जो बर्ड से रिलेटेड है इसमें, बाकी अभी बर्ड और जानवर उसका भी आपको करना पड़ेगा, वो हम कराएंगे, बट अभी जब सारी यूनिट खत्म हो जाएंगी उसके बाद। कोयल अपना घोंसला आम के पेड़ों पर बनाती है, ये है फर्स्ट। इंडियन रॉबिन अपना घोंसला नर्म टहनी, जड़ों और ऊन आदि से बनाता है। बारबेल एक छेद में अपना घोंसला बनाता है। अब देखते हैं, देखते हैं कि नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट नहीं है, इसमें बताना है कि कौन से कथन इसमें ठीक हैं। ये जो हमारे तीन कथन है, कोयल अपना घर आम के पेड़ पर बनाती है, और देखिए पर चला जाता है बार बार, और इंडियन रॉबिन अपना घोंसला नरम टहनी और जड़ों और ऊन आदि से बनाते हैं। बारबेल एक छेद में अपना घोंसला बनाता है। बताना है फर्स्ट और सेकंड। फर्स्ट तो वो है कि कोयल अपना घर आम के पेड़ पर बनाती है, ठीक है। सेकंड क्या है, इंडियन रॉबिन अपना घोंसला नरम टहनी और जड़ों ऊन आदि से बनाता है। तो ये हुआ first second third. Third first और सेकंड तो अभी पढ़े ही। बारबेल एक छेद में अपना घोंसला बनाती है, या सेकंड और थर्ड या फर्स्ट और थर्ड। अब इसमें से बताना है कि इसका आंसर कौन सा जो तथ्य हैं वो ठीक हैं। बताइए कौन से तथ्य ठीक हैं, आप बताइए कौन कौन से तथ्य ठीक हैं, पहले आप अपने मन में बना लीजिए। देखिए एक सेकंड पढ़िए। एक ये रहा, कोयल अपने, अपना घोंसला आम के पेड़ पर बनाती है। तीनों ऑप्शन दिख गए। अब बस सोच लीजिए अपने मन में कौन से ऑप्शन ठीक हैं, ठीक है। तो हाँ बिल्कुल सही आया आपको आंसर। इसका आंसर है सी है, सेकंड और थर्ड। बारबेल एक छेद में अपना घोंसला बनाता है, ये थर्ड है। और सेकंड क्या है, इंडियन रॉबिन अपना घोंसला नर्म टहनी और जड़ों ऊन आदि से बनाती है। आपको वैसे भी हमने रिवीजन में बता ही दिया, कोयल तो अपना घोंसला बनाती ही नहीं है, कोयल तो अपने अंडे कौए के घोंसले में दे आती है और कौआ अपने अंडों अपने अंडे समझकर उनको पालता रहता है, ठीक है। तो ये अभी हमने आपको रिवीजन में करा भी दिया था, ठीक है। अब की बार केवीएस पार बिल्कुल पढ़ते रहिए, एक दूसरे की हेल्प करते हैं।
मिट्टी के घर की विशेषता होती है, क्या होती है? घरों की दीवारें बहुत मोटी होती हैं, छतें भोजन करने वाले और झाड़ियों से बनी होती है, मतलब जो घास फूस होता है उससे बनी होती हैं। फूडर जो होता है पशुओं को खिलाए जाने वाला चारा होता है, या कि यानी कि उसको सुखाकर बनाई जाती हैं, या इन घरों को मिट्टी और गोबर से रंगा जाता है, या उपरोक्त सभी। बताइए कौन सा ठीक होगा इसका आंसर? मिट्टी के घर की विशेषता, हाँ बिल्कुल सही, डी। तो मिट्टी के घर की विशेषता क्या है? ये सारी हैं, इन सब में ये सब चीज़ें यूज होती हैं मिट्टी के घर में, ये सारी चीज़ें इसको बनाने में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन? ऊपर दिए गए कथनों में से कौन से सही हैं या कौन सा सही है? असम, राजस्थान का मरुस्थल, लद्दाख का रेगिस्तान, यूपी की भूमि। घर के बारे में कुछ कथन देखें और पता करें कि ये कहाँ स्थित हो सकता है, बताना है आपको। ठीक है, देखते हैं क्या-क्या ऑप्शन दिए हुए हैं। घर पत्थरों से बना है जो एक ऊपर एक, एक, एक के ऊपर एक रखे हुए हैं। भूतल का उपयोग आवश्यक वस्तुओं और पशुओं को रखने के लिए किया जाता है और ग्राउंड फ्लोर में खिड़कियां नहीं है। एक तो अभी हमने आपको ऊपर ही बताया था। तो अब बताइए ये कौन सी जगह है, बिल्कुल ध्यान से बताना है। ठीक है, बताइए। हाँ बिल्कुल सही आपने सोचा कि इसका आंसर क्या होगा, लद्दाख का रेगिस्तान। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है, लद्दाख का रेगिस्तान। ठीक, तो ये जो चीज़ है वो ऊपर लिखी जानी थी और ये ऑप्शन नीचे लिखे जाने थे, थोड़ा ऊपर नीचे हो गया है। ठीक है, तो इस चीज़ को माइंड मत कीजिएगा, समझ लीजिएगा क्वेश्चन को। तो ये कहाँ की बात हो रही है, लद्दाख के रेगिस्तान के घरों की बात हो रही है। ठीक है, ये तीनों ऑप्शन मतलब जो पॉइंट्स हैं उनको एकदम दिमाग में रख लीजिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्या है, श्रीनगर के घरों में लकड़ी की बनी विशेष खिड़कियां कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? मेहराब, डब, ए और बी दोनों, या ना तो ए और ना ही बी दोनों। बताइए क्या है? हम्म, ठीक है, बिल्कुल सही, दोनों ही कहलाती हैं। श्रीनगर के घरों में लकड़ी की बनी विशेष खिड़कियां मेहराब और डब दोनों ही कहलाती हैं। ठीक है, देखिए चलिए जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव कर रहे हैं। एस्किमो बर्फ से अपना घर यानी इग्लू बनाते हैं, इसका क्या कारण है बता दीजिए। बर्फ ठंडी हवा और पानी को अंदर नहीं आने देती, बर्फ की दीवारों के बीच की हवा की हवा अंदर की गर्मी को बाहर निकलने से रोकती है, या बर्फ मुफ्त मिलती है और अन्य सामग्रियां बहुत महंगी पड़ती हैं। बहुत अच्छा, ध्रुवीय क्षेत्र में केवल बर्फ ही उपलब्ध होती है। बता दीजिए इसका आंसर क्या है एकदम से जल्दी से। हाँ एक मिनट, ये नीचे चला जाता है बार बार क्वेश्चन, देख लीजिए सारे ऑप्शन और फिर जल्दी से बताइए एकदम से। हम्म, तो बिल्कुल सही इसका आंसर आपने लगा लिया होगा, अब काफ़ी टाइम मिल गया इसको सोचने का आपको। तो इसका आंसर है आंसर बी, बर्फ की दीवारों के बीच की हवा के अंदर की गर्मी को बाहर, सॉरी, हवा अंदर की गर्मी को बाहर निकलने से रोकती है। ठीक है, बिल्कुल सही जा रहे हैं, एकदम करते रहिए, पढ़ते रहिए, केवीएस पार करके ही आ जाइए। ठीक है, अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या है। घरों की निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार करना है। बिन, बिना खिड़कियों वाला भूतल, पेड़ के तने से बनी लकड़ी की तिरछी छतें, जमीन से करीब 10 से 12 फीट ऊपर पत्थर के खंभों पर बने मकान, या फिर पत्थर, मिट्टी और चूने से बनी मोटी दीवारें। अब बताना है आपको ये, अभी तो एक और रह गया, लकड़ी के फर्श। अब ये बताना है ये जो विशेषता है उपरोक्त में से कौन सी विशेषता लेह और लद्दाख के घरों में पाई जाती है। First second second third fourth, third fourth fifth, first fourth fifth, first second third. तो आपको बताना है कौन सी। पांच ऑप्शन दिए गए हैं, सॉरी पांच पॉइंट्स दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन से ठीक हैं इसमें से। बताइए कौन कौन से ठीक हैं पहले तो अपने मन में। हम्म, जल्दी से सोच लीजिए एकदम से। हम्म, बिल्कुल सही, इसका आंसर होगा फर्स्ट, फोर्थ एंड फिफ्थ। बिना खिड़कियों वाला भूतल होता है इसमें। फिर इसके बाद पत्थर और मिट्टी चूने से बनी मोटी दीवारें होती हैं और लकड़ी के फर्श होते हैं। ठीक है, जमीन से करीब 10 से 12 फुट ऊपर पत्थर के खंभों पर बने मकान नहीं होते हैं। लेह और लद्दाख के घरों की विशेषता इसमें बताई गई है। ठीक है, आपको समझ आ गया होगा क्या है इसका आंसर। इसका आंसर है सी, फर्स्ट, फोर्थ और फिफ्थ। ठीक है, समझ आ रहा है। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक गांव में अपने घर के बारे में विद्यार्थी द्वारा लिखा गया निम्नलिखित अनुच्छेद पढ़िए। उसने अपने घर के बारे में लिखा है। देखिए लास्ट वाले क्वेश्चन में जो पॉइंट थे वो यहीं पे ही आपको कवर हो जाएंगे। देखते हैं, मैं एक गांव से आया हूँ, हमारे यहाँ भारी बारिश हो रही है, इसलिए हमारे घर ज़मीन से लगभग 10 से 12 फीट यानी ती, यानी कि 3 से 3.5 मीटर ऊपर बने होते हैं। इन बांस के खंभों पर, इन्हें बांस के खंभों पर बनाया जाता है। हमारे घरों के भीतर भीतरी हिस्से भी लकड़ी के बने होते हैं। इस गांव में होना चाहिए क्या, कौन सा गांव होना चाहिए ये? आंध्र प्रदेश, असम, तमिलनाडु या उत्तराखंड? बताइए। बिल्कुल सही, बी असम होना चाहिए इसका आंसर। ठीक है, अभी ऊपर जो ऑप्शन आए थे उसमें 10 से 12 फीट ये सब बताया गया था, तो वो इसमें आपका कवर हो गया बिल्कुल। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन?
बिल्कुल ध्यान से करते जाइए। निम्नलिखित में लेह लद्दाख के घरों की विशेषताओं का चयन करें। ठीक है, अब देखते हैं कौन-कौन से ऑप्शन हैं इसके। अभी तो करा था यही क्वेश्चन, इसी के जैसा ही ये वही क्वेश्चन है, उस उसी की तरह है। अब तो आप समझ जाएंगे बिल्कुल ध्यान से। पेड़ के तनों से बनी तिरछी लकड़ी की छतें, बिना खिड़की वाला ग्राउंड फ्लोर या पत्थर, मिट्टी और चूने की मोटी दीवारें या लकड़ी का फर्श। बिल्कुल सही है, अभी आप करके भी आए। सेकंड, थर्ड और फोर्थ इसका आंसर है। ठीक है, सेकंड, थर्ड और ठीक, अभी जस्ट किया ही है आपने, बिल्कुल उसी क्वेश्चन को दूसरे तरीके से प्रेजेंट किया गया है। ठीक है, तो बिना खिड़की वाला ग्राउंड होता है इसमें, और क्या होता है, पत्थर और मिट्टी और चूने की मोटी दीवारें होती हैं और लकड़ी के फर्श होते हैं। लेह लद्दाख के घरों के बारे में ये क्या ये क्वेश्चन है। दूसरा वही है, उसी की तरीके से ही है एक तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव के सामने ही है। ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर का उपयोग झोपड़ियों के फर्श और दीवारों को लेप करने के लिए किया जाता है। कौन सा है? फर्श को प्राकृतिक रंग देने के लिए, कीड़ों को दूर रखें इसलिए किया जाता है, या फिर उन्हें चिकना और साफ बनाने के लिए, या फिर घर्षण बढ़ाने के लिए उन्हें खुरदुरा बनाते हैं। बताइए कौन सा उसमें ऑप्शन रहेगा। ठीक है, बताइए। हाँ, कीड़ों को दूर रखने के लिए इसका मेन कारण होता है कि कीड़े दूर रहें, उनको दीवारों को लेप किया जाता है। ठीक है, जब इसमें गोबर का जो उपयोग क्यों किया जाता है, गोबर के उपयोग को इसलिए किया जाता है, ऐसा माना जाता है कि इससे कीड़े दूर रहेंगे और ज़्यादातर बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान में इस तरीके के घर पाए जाते हैं जिसमें जो मिट्टी के घर बने होते हैं और इनका इनमें कीड़ों से बचाने के लिए गोबर की लिपाई की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव कर रहे हैं। <clears throat> इग्लू के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इग्लू का प्रवेश द्वार बहुत चौड़ा है। सजावट के लिए फर्श में इस्तेमाल जानवरों की खाल और फर किए जाते हैं। बताइए, आगे देखते हैं। एस्किमो इग्लू में रहते हैं और बस यही तीन ऑप्शन है। फिर इसमें बताने हैं कि कौन से ऑप्शन ठीक हैं। अब आप पहले तो ये देख लीजिए सारे ऑप्शन को पढ़ के कि कौन-कौन से ऑप्शन इसमें ठीक होंगे। ठीक है, हाँ, आपने पढ़ लिया होगा और आपको समझ भी आ गया होगा। तो देखिए इसमें पूछा गया है only third, first second third या फिर फर्स्ट सेकंड और सेकंड और थर्ड। तो देखिए, तो इसका आंसर होगा डी, सेकंड और थर्ड। देख लेते हैं क्या क्या है सेकंड और थर्ड में। एक मिनट, एक मिनट, ये फिर से ऊपर चला गया।
एस्किमो इग्लू में रहते हैं और सजावट के लिए फर्श में इस्तेमाल होता है जानवरों की खाल और फर का। ये नहीं होता कि इग्लू का प्रवेश द्वार बहुत चौड़ा होता है, इग्लू का प्रवेश द्वार जो होता है काफ़ी छोटा होता है, ठीक है। और ये गुंबदाकार होते हैं, ठंडे क्षेत्रों में इस प्रकार के आवास बनाए जाते हैं और उत्तरी हिस्से में इस तरीके के आवास देखने के लिए मिलते हैं और ये एस्किमो शिकारियों का अस्थायी घर होता है। ये हमने आपको रिवीजन में भी करा दिया था, क्यों क्योंकि देखिए केवीएस सफलता बैच का क्या उद्देश्य है, अब की बार केवीएस पार। तो ये जो वीडियो था ये था फास्ट रिवीजन टेस्ट, जिसमें कि हमने 15 क्वेश्चन आपको कराए। देखिए हमने पहले ही बता दिया बर्ड और जानवर के जो आश्रय से रिलेटेड क्वेश्चन है वो भी देखने के लिए मिल सकते हैं एग्जाम में, वो हम बाद में कराएंगे, इसलिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा। दोस्तों आप ये बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। और अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन लग रहा हो किसी भी चीज़ को लेके तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम है या कोई कन्फ्यूजन है किसी भी पढ़ाई की चीज़ को रिलेट करके जो KVS PRT से जुड़ा हुआ हो तो आप हमें बताएंगे तो हम आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश कर, करेंगे। और आशा करते हैं ये जो हमारा वीडियो है ये आपको काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा, ये जो टेस्ट है आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और रहा होगा। तो अब आपसे कहते हैं कि आप अपनी पढ़ाई को जारी रखिए। इसके बाद हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट यूनिट की वीडियो में, उसमें भी टेस्ट होगा आपका, पहले वीडियो आएगा फिर टेस्ट आएगा, ऐसे ही आपकी सारी यूनिट्स ख़त्म हो जाएंगी, फिर रिवीजन टेस्ट, रिवीजन नोट्स पूरा निचोड़ का जो जो चीज़ें इसमें रह जाएंगी इन सब चीज़ों में तो वो कवर हो जाएगा। और आप पढ़ते रहिए, बिल्कुल रुकिए मत पढ़ाई से, इन दिनों को अपना पढ़ाई में लगा दीजिए बिल्कुल हर एक टाइम को। अगर आपको हमारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो लाइक शेयर करना नहीं भूलिए दूसरों के साथ। और अगर हमारा चैनल का कंटेंट आपको लगता है कि हेल्पफुल है आपके लिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी बार अपना केवीएस का एग्ज़ाम पार करके आइए दोस्तों। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।